जय हिंद साथियों, नमस्कार। स्वागत है मित्र आप सभी का आपके अपने चैनल पर। तो आप लोग फटाफट लाइव आ जाएं, क्लास स्टार्ट हो चुकी है मित्र, जैसे कि Uttar Pradesh police assistant operator, head operator तथा रेडियो ऑपरेटर के साथ साथ यूपी ट्रिपल एस सी पेट के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लास रहने वाली है मित्र। आज की क्लास जो है ये काफ़ी ज़्यादा खास है, इसलिए सभी भाई बहन मिलकर क्लास को शेयर कर देंगे और जिस भाई बहन ने भी तक क्लास को लाइक नहीं किया है प्लीज़ कर देंगे मित्र। तो बढ़ते हैं क्लास की तरफ, लेकिन उससे पहले सभी प्यारे भाई बहन को पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं मित्र। बहुत सारा आशीर्वाद और बहुत सारा प्यार, आप लोग अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहना मित्र। तो बढ़ते हैं क्लास की तरफ और फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने रखते हैं, सोच समझकर सभी भाई बहन राइट आंसर बताएंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपके सामने है, क्या पूछ रहा है? भौतिक का विलोम शब्द है। भौतिक का विलोम क्या हो जाएगा? सभी भाई बहन सोच समझ कर राइट आंसर बताएंगे। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने है, तो याद रखना भौतिक का विलोम या विपरार्थक पूछे या विरुद्धार्थी पूछे तो आध्यात्मिक हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी भाई बहन हमारे बता रहे हैं आध्यात्मिक बिल्कुल सही बता रहे हैं। भौतिक का विलोम या विरुद्धार्थी या कहा जाए विपरार्थक जो है ये आध्यात्मिक होता है। ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर टू, इसका राइट आंसर बताना है। प्राची शब्द का विपरार्थक है। प्राची का विपरार्थक या विलोम जो है ये किस विकल्प में दिया गया है? फटाफट बताएंगे, सोच समझकर सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना प्राची शब्द का विपरार्थक या विलोम जो है यह प्रतीची होता है, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी भाई बहन हमारे बता रहे हैं प्रतीची बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने इसके एक्सप्लेनेशन दे दिए गए हैं, आप इसकी पीडीएफ से अच्छे से पढ़ लेना मित्र। पीडीएफ कहाँ मिल जाएगी? पीडीएफ हमारे Telegram channel exam guruji by Arvind sir या हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर दे दी जाएगी मित्र। क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने है, समिष्ट का विलोम शब्द है। समिष्ट का विलोम क्या हो जाएगा? फटाफट बताएंगे, राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना क्या हो जाएगा? विष्ट होगा। क्या हो जाएगा मित्र? विष्ट हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर फोर, इसका राइट आंसर बताना है, फटाफट बताएंगे राइट आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से विलोम शब्दों की दृष्टि से एक युग्म गलत है, वह है। कौन सा युग्म जो है ये विलोम की दृष्टि से गलत है? फटाफट बताएंगे क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर क्या होगा। सोच समझकर सभी भाई बहन राइट आंसर देंगे।
तो याद रखना अग्रह का विग्रह नहीं होता, अग्रह क्या क्या होता है? दुराग्रह होता है। क्या होता है मित्र? दुराग्रह होता है कि यहाँ देख लीजिए आप, अग्रह का विग्रह नहीं होता, दुराग्रह होता है। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी में अशुद्धि है, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है ये सही सम्मिलित नहीं है। नेक्स्ट आपके सामने मित्र क्वेश्चन नंबर फाइव, इसका राइट आंसर बताना है। विलोम शब्दों की दृष्टि से इनमें से सही युग्म है, कौन सा युग्म जो है ये सही है? फटाफट बताएंगे क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर क्या होगा, सभी भाई बहन बताओ, फटाफट बताओ मित्र इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सभी भाई बहन बताएंगे। पूछ रहा है विलोम शब्दों की दृष्टि से इनमें से सही युग्म कौन सा है, फटाफट बताएंगे। अकीर्ण का विकीर्ण नहीं होता, संकीर्ण का विकीर्ण होता है, याद रखना संकीर्ण का विकीर्ण होता है। इप्सित का अभीप्सित नहीं होता है, इप्सित का अनिप्सित होता है। क्या होता है? अनिप्सित होता है। तो ये भी अशुद्ध है, ये भी अशुद्ध है। फिर क्या है? आदृत का निरादृत बिल्कुल सही लग रहा है। दोष का सदोष नहीं होता, दोष का गुण होता है। तो इसमें कौन सा हो जाएगा? यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा, आदृत का निरादृत होगा, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल सही सम्मिलित है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा मित्र। क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने है, सिक्स और सेवन शायद स्किप हो गया है मित्र, इसके लिए क्षमा प्रार्थी हैं। क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने, इसका राइट आंसर बताना है। निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य है, कौन सा वाक्य जो है ये शुद्ध है? फटाफट बताएंगे सभी भाई बहन राइट आंसर क्या होगा, सोच समझ कर बताएंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, कौन सा वाक्य जो है ये बिल्कुल शुद्ध रूप से लिखा गया है। तो याद रखना यह कविता अनेक भाव प्रकट करती है, यह वाक्य जो है मित्र ये बिल्कुल शुद्ध रूप से लिखा गया है, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। यहाँ देख लीजिए यह कविता अनेक भाव प्रकट करती है, यह वाक्य जो है ये बिल्कुल शुद्ध रूप से हो जाएगा। बाकी पहले में कौन सा अशुद्धि है, तो मुझसे यह काम संभव नहीं हो सकता, इस तरह नहीं होना चाहिए था, मुझसे यह काम संभव नहीं है, इस तरह होता तो यह वाक्य जो है बिल्कुल सही हो जाता। दूसरा क्या है, यह बिल्कुल भी बात नहीं करता, यह बिल्कुल भी बात नहीं करता, ये अशुद्ध है। क्यों अशुद्ध है? क्योंकि बिल्कुल के बाद भी लगा है, जबकि भी की कोई आवश्यकता नहीं थी, यहाँ भी हटा दिया गया, यह वाक्य जो है शुद्ध हो गया। ऑप्शन नंबर डी में क्या अशुद्धि है, इन दोनों में केवल यही अंतर है, इन दोनों में तो फिर केवल यही नहीं होगा, केवल जो है ये अशुद्ध हो जाएगा, तो केवल को हटा दिया जाए तो ये शुद्ध रूप हो जाएगा। यानी आपसे पूछ रहा था कौन सा वाक्य बिल्कुल शुद्ध रूप से लिखा गया है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल शुद्ध हो जाएगा। यह कविता अनेक भाव प्रकट करती है, यह वाक्य जो है मित्र ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने है मित्र क्वेश्चन नंबर नाइन, इसका राइट आंसर बताओ। निम्नलिखित में से एक वाक्य शुद्ध है, वह है, कौन सा वाक्य जो है ये बिल्कुल शुद्ध रूप से लिखा गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने है, फटाफट बताएंगे राइट आंसर क्या होगा।
सोच समझ कर सभी भाई बहन राइट आंसर बताएंगे। याद रखना, पूछ रहा है कौन सा वाक्य शुद्ध है, तो याद रखना इसके बावजूद हम लोगों से हिंदी लिखने में बहुत भूलें हो जाती हैं। यहाँ क्यों नहीं होगा? क्योंकि बावजूद के बाद भी लगा है जो कि अशुद्ध है, यहाँ बिल्कुल भी नहीं लगा है, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बावजूद हम लोगों से हिंदी लिखने में बहुत भूलें हो जाती हैं, यह वाक्य जो है मित्र ये बिल्कुल सही रूप से लिखा गया है। बाकी तीनों में अशुद्धि है क्योंकि बावजूद के बाद भी लगा है जो कि बिल्कुल अशुद्ध है। नेक्स्ट आपके सामने है मित्र क्वेश्चन नंबर टेन, इसका राइट आंसर बताना है क्या हो जाएगा। अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए, अशुद्ध वाक्य का चयन करना है, फटाफट बताएंगे क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर क्या होगा। अशुद्ध की बात कर रहा है, सोच समझ कर बताओ। पुलिस द्वारा डाकुओं का पीछा किया गया, बिल्कुल सही है। देश की वर्तमान मौजूदा हालत ठीक नहीं है, ये तो अशुद्ध लग रहा है, ये हम वर्तमान भी है मौजूदा भी है, एक होता तो बिल्कुल सही हो जाता। देश की वर्तमान हालत ठीक नहीं है इस तरह होता तो बिल्कुल सही हो जाता, तो इसी में अशुद्धि है, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। बाकी दोनों जो हैं ये बिल्कुल सही है, लेकिन ऑप्शन नंबर बी में अशुद्धि है क्योंकि वर्तमान और मौजूदा दोनों जो हैं एक साथ प्रयोग किए गए हैं। केवल वर्तमान होता तो सही होता, केवल मौजूदा होता तो सही हो जाता, लेकिन दोनों एक साथ प्रयोग किए गए हैं जो कि अशुद्ध है मित्र। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर इलेवन, इसका राइट आंसर बताना है। परंपरा से चली आ रही बात के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द है। परंपरा से चली आ रही बात को हम एक शब्दों में क्या कहेंगे? क्वेश्चन नंबर इलेवन है, फटाफट बताएंगे राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना परंपरा से चली आ रही बात को हो हम क्या कहते हैं? अनुसृत कहते हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी भाई बहन हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इसका राइट आंसर बताना है, लेकिन उससे पहले जिस भाई बहन ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है प्लीज मित्र क्लास को लाइक कर दो, और जो भी भाई बहन जो भी मित्र हमारे साथ नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि क्लास की नोटिफिकेशन जो है मित्र आपको मिलती रहे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपसे क्या पूछ रहा है? जिसके पास कुछ ना हो वाक्यांश के लिए एक शब्द है। जिसके पास कुछ ना हो उन्हें हम एक शब्दों में क्या कहते हैं? अकिंचन कहते हैं। बिल्कुल सही बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी वाले हमारे सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट आपके सामने यहाँ एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। जिसके पास कुछ ना हो उन्हें हम अकिंचन कहते हैं। अक्षम किसे कहते हैं? जो कुछ करने में सक्षम नहीं है यानी क्षमता रहित है उन्हें हम अक्षम कहते हैं। अज्ञ किसे कहते हैं या अज्ञानी किसे कहते हैं? जो कुछ न जानता हो उन्हें हम अज्ञानी कहते हैं। असमर्थ किसे कहते हैं? जिसमें सामर्थ्य ना हो, जिसमें शक्ति ना हो उसे हम असमर्थ कहते हैं। तो राइट आंसर यहाँ ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा।
क्योंकि आपसे पूछ रहा था जिसके पास कुछ ना हो उन्हें हम अकिंचन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह आपके सामने है, स्वेद से उत्पन्न होने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द है। स्वेद से उत्पन्न होने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द जो है ये किस विकल्प में दिया गया है? फटाफट बताएंगे मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही है स्वेद, स्वेद जो होगा, यानी ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है मित्र, यहाँ देख लीजिए, अंडज किसे कहते हैं? अंडे से उत्पन्न होने वाले को। पिंडज किसे कहते हैं? जिसका जन्म शरीर से होने हम पिंडज कहते हैं। स्वेद से उत्पन्न होने वाले को हम स्वेदज कहते हैं। यहाँ पूरा एक्सप्लेनेशन जो है दिया गया है मित्र। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर चौदह, इसका राइट आंसर बताना है। फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। अपरिणीत शब्द निम्नलिखित में से किस वाक्यांश के लिए प्रयुक्त होता है? अपरिणीत शब्द जो है ये किस वाक्यांश के लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो याद रखना क्वेश्चन नंबर चौदह का जो राइट आंसर होगा, जिसका विवाह ना हुआ हो, जिसका विवाह ना हुआ हो उन्हें हम अपरिणीत कहते हैं, और जिसका विवाह हो चुका हो उन्हें हम परिणीत कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल सही होगा। जो भी भाई बहन हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है, निम्नलिखित में से किस वाक्यांश के लिए एक शब्द दुर्निवारण प्रयुक्त होता है? यानी आपसे पूछ रहा है किस वाक्यांश को हम एक शब्दों में दुर्निवारण कहते हैं, दुर्निवारण कहते हैं। फटाफट बताएंगे राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना, जिसे दूर करना कठिन हो, जिसे दूर करना कठिन हो उसे हम क्या कहते हैं? दुर्निवार कहते हैं। क्या कहते हैं मित्र? दुर्निवार कहते हैं, जिसे दूर करना जो कठिन हो। ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जो भी भाई बहन हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही होगा। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द है, तत्सम शब्द जो है ये किस विकल्प में दिया गया है? फटाफट बताएंगे राइट आंसर क्या होगा। सोच समझकर सभी भाई बहन राइट आंसर बता देंगे। तो, तो तत्सम की बात करना है ना मित्र, तो जीर्ण हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट होगा। बाकी तीनों जो है ये तद्भव है, लेकिन जीर्ण जो है ये तत्सम शब्द है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने है, अगहन का तत्सम रूप कौन सा है? अगहन का तत्सम रूप जो है ये किस विकल्प में दिया गया है? तो याद रखना अगहन का तत्सम रूप जो है ये अग्रहण होगा, यानी ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी भाई बहन हमारे बता रहे ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द है, तद्भव की बात कर रहा है, फटाफट बता देंगे क्वेश्चन नंबर अठारह का राइट आंसर क्या होगा। तद्भव की बात कर रहा है मित्र, तो याद रखना चौदह जो है मित्र ये तद्भव शब्द है। कैसा है? चौदह जो है ये तद्भव शब्द है, बाकी तीनों जो हैं ये तत्सम है, लेकिन चौदह जो है ये तद्भव, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। और चौदह जो है ये तद्भव, इसका तत्सम जो है ये चतुर्दश होगा। क्या हो जाएगा मित्र? चतुर्दश जो है इसका तत्सम हो जाएगा चतुर्दश। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, इसका राइट आंसर बताना है मित्र, फटाफट बता दो राइट आंसर क्या होगा। अभ्यंतर का तद्भव शब्द है, अभ्यंतर का तद्भव शब्द आपसे पूछ रहा है, फटाफट बताएंगे क्वेश्चन नंबर उन्नीस का राइट आंसर क्या होगा। तो अभ्यंतर का तद्भव शब्द जो है ये भीतर होता है, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल सही होगा। जो भी भाई बहन हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है करपट का तद्भव रूप है। करपट का तद्भव रूप जो है ये किस विकल्प में दिया गया है, फटाफट बताएंगे मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना करपट जो है ये तत्सम शब्द है, इसका तद्भव रूप जो है ये कपड़ा होता है, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है इसका राइट आंसर बताना है, फटाफट बता देंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, वह बहुत खाता है, इस वाक्य में बहुत शब्द किस प्रकार का विशेषण है? वह बहुत खाता है, इस वाक्य में बहुत शब्द किस प्रकार का विशेषण है? फटाफट बताएंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का राइट आंसर क्या होगा। तो जो भी भाई बहन बता रही है अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण है, बिल्कुल सही बता रहे हो। बहुत जो है मित्र ये अनिश्चित प्रमाणवाचक विशेषण के अंतर्गत आ जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जैसे कहा जाता है अनिश्चित परिमाणवाचक के और सारे उदाहरण जैसे यहाँ दिया गया है थोड़ा, अधिक, कुछ, बहुत, ये सब क्या हो जाएंगे अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण के अंतर्गत आएंगे मित्र। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, इसका राइट आंसर बताना है। निम्नलिखित वाक्यों में से उस वाक्य को चुनिए जिसमें गुणवाचक विशेषण का प्रयोग किया गया है। निम्नलिखित वाक्यों में से उस वाक्य चुनिए, वह वाक्य चुनना है मित्र जिसमें गुणवाचक विशेषण का प्रयोग किया गया है। ट्वेंटी टू, तो याद रखना गुणवाचक विशेषण का प्रयोग जो है वो किसमें किया गया है, बिल्कुल सही बता रहे हैं। वह नटखट बालक संगीत नहीं सुन रहा है। वह नटखट बालक संगीत संगीत जो है ये नहीं सुन रहा है। नटखट जो है ये गुणवाचक विशेषण हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर जो है मित्र ये बिल्कुल सही होगा। ऑप्शन नंबर ये वाले हमारे सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर तेईस आपके सामने है, सतीश चंचल बालक है, इस वाक्य में चंचल शब्द है। सतीश चंचल बालक है, इस वाक्य में चंचल शब्द जो है ये कैसा है?
तो याद रखना मित्र, चंचल जो है ये गुणवाचक विशेषण के अंतर्गत आएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है ये बिल्कुल परफेक्ट होगा। ऑप्शन नंबर बी वाले हमारे सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएँगे। नेक्स्ट आपके सामने है, इसका राइट आंसर बताना है, फटाफट बताएँगे इसका राइट आंसर क्या होगा। मानसिक विशेषण किस मूल शब्द से बना है? अगर मित्र स्पष्ट नहीं दिख रहा है तो आप वीडियो की क्वालिटी को बढ़ा लीजिएगा ताकि आप लोगों को स्पष्ट दिख सके। मानसिक विशेषण किस मूल शब्द से बना है तो याद रखना क्वेश्चन नंबर चौबीस का जो राइट आंसर होगा मनस हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? मनस हो जाएगा। मानसिक विशेषण किस मूल शब्द से बना है? मनस से बना है, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस आपके सामने है, फटाफट बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। चारित्रिक विशेषण शब्द का मूल शब्द कौन सा है? चारित्रिक जो है विशेषण है, इस विशेषण का मूल शब्द जो है ये क्या है? फटाफट बता देंगे राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा चारुत्व होगा। क्या हो जाएगा मित्र? चारुत्व होगा, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। जो भी भाई बहन बता रहे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने है मीमांसा का सही पर्यायवाची शब्द है। मीमांसा का सही पर्यायवाची शब्द यानी समानार्थी जो है ये किस विकल्प में दिया गया है? फटाफट बताएँगे इसका राइट आंसर क्या होगा। सोच समझकर सभी भाई बहन राइट आंसर देंगे। तो याद रखना क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का जो राइट आंसर हो जाएगा, मीमांसा का पर्यायवाची या समानार्थी जो है ये समालोचन होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही होंगे। और बहुत सारे इसके पर्यायवाची लिखे गए हैं, देख लीजिए। समीक्षा होता है, आलोचना होता है, विवेचना होता है, निरूपण भी होता है मीमांसा का पर्यायवाची या समानार्थी मित्र। नेक्स्ट आपके सामने है बिजली का पर्यायवाची शब्द है। बिजली का पर्यायवाची या कहा जाए समानार्थी जो है ये किस विकल्प में दिया गया है? फटाफट बताओ मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना बिजली का पर्यायवाची या समानार्थी जो है ये सौदामिनी होता है, चंचला भी होता है, बिजली भी होता है, विद्युत भी होता है, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। सौदामिनी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है मित्र क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, इसका राइट आंसर बताना है क्या होगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द लक्ष्मी का पर्यायवाची नहीं है? कौन सा शब्द लक्ष्मी का पर्यायवाची नहीं है? अट्ठाईस का बता देंगे राइट आंसर क्या होगा।
तो याद रखना भारती जो है मित्र ये लक्ष्मी का पर्यायवाची नहीं, लक्ष्मी का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो ये किसका है? तो याद रखना माँ शारदे या सरस्वती कहा जाए, माँ शारदे का पर्यायवाची है, माँ भारती का पर्यायवाची है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। भारती जो है ये सरस्वती का पर्यायवाची है, वागेश्वरी का पर्यायवाची है, या कहा जाए वीणावादिनी का पर्यायवाची हो जाएगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर उनतीस, इसका राइट आंसर बताना है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कपड़ा का पर्यायवाची नहीं है? कपड़ा का पर्यायवाची जो है ये किस विकल्प में नहीं है, यह आपसे पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, फटाफट बताएंगे राइट आंसर क्या होगा। तो वस्त्र भी होता है, वसन भी होता है, पट भी होता है, लेकिन वासन नहीं होता। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीस आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द मेघ का पर्यायवाची नहीं है? मेघ का पर्यायवाची जो है ये किस विकल्प में नहीं है? तीस का बता देंगे राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना मेघ का पर्यायवाची जो है ये पयोधर भी होता है, वार, वारीधर भी होता है, जलधर भी होता है, लेकिन दामोदर नहीं होता। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर इकतीस, आविर्भूत का सही विलोम शब्द है। आविर्भूत का सही विलोम शब्द जो है ये किस विकल्प में दिया गया है? फटाफट बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना आविर्भूत का सही विलोम जो है ये तिरोभूत हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है क्षणिक का सही विलोम शब्द है। क्षणिक का विलोम शब्द जो है ये किस विकल्प में दिया गया है? फटाफट बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना मित्र क्षणिक का विलोम या विपरीतार्थक या विरुद्धार्थी जो है ये शाश्वत होगा, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। अग्रज का विलोम शब्द है, अग्रज का विलोम शब्द है किस विकल्प में, यह आपसे पूछ रहा है। फटाफट बताओ मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना अग्रज का विलोम जो है ये अनुज होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर चौंतीस, इसका राइट आंसर बताना है। निम्नलिखित में से विलोम शब्दों की दृष्टि से एक युग्म गलत है वह है। विलोम युग्म की दृष्टि से कौन सी विकल्प में अशुद्धि है? फटाफट बताओ मित्र क्वेश्चन नंबर चौंतीस का राइट आंसर क्या होगा। सभी भाई बहन सोच समझ कर राइट आंसर बताना। तो याद रखना मौन का मुखर बिल्कुल शानदार का शर्मनाक बिल्कुल सही है, बर्बर का सभ्य बिल्कुल सही है, लेकिन अनुचर का परिचर ये बिल्कुल अशुद्ध है, क्योंकि मित्र अनुचर और परिचर जो है एक दूसरे के समानार्थी हैं और दोनों का अर्थ जो होता है ये क्या होता है, सेवक होता है। दोनों जो है ये सेवक के समानार्थी या कहा जाए पर्यायवाची हैं, विलोम बिल्कुल भी नहीं है। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि आपसे पूछ रहा था कौन सा युग्म गलत है। नेक्स्ट आपके सामने है मित्र क्वेश्चन नंबर पैंतीस, इसका राइट आंसर बताना है क्या हो जाएगा। विलोम शब्दों की दृष्टि से इनमें से एक युग्म गलत है वह कौन सा है? कौन सा युग्म जो है ये गलत है? पैंतीस का बताओ।
तो याद रखना, आच्छादित का परिच्छिन्न नहीं होता, अनाच्छादित होता है। आच्छादित का अनाच्छादित होता है, यही इसका अशुद्धि है, यानी ऑप्शन नंबर सी में अशुद्धि है। बाकी तीनों में जो है ये मित्र विलोम या अपोजिट लिखे गए हैं या विरुद्धार्थी लिखे गए हैं, लेकिन आच्छादित का परिच्छिन्न नहीं होता, अनाच्छादित होता है, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द जो है ये किस विकल्प में है? फटाफट बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो याद रखना, विवर्त की वर्तनी जो है ये बिल्कुल शुद्ध रूप से लिखी गई है। ऑप्शन नंबर वी जो भी भाई बहन बता रहे बिल्कुल सही हो जाएंगे। चिन्ह की वर्तनी जो है इस तरह नहीं, इस तरह होनी चाहिए थी। अनुग्रहित की वर्तनी शुद्ध इस तरह होती है और विरहिणी की विरहिणी होती है, यानी ऑप्शन नंबर बी में बिल्कुल शुद्ध वर्तनी लिखी गई है। बाकी तीनों की वर्तनी जो है ये यहाँ नीचे लिखी गई है, आप देख सकते हैं मित्र। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर सैंतीस, इसका राइट आंसर बताना है। शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। ज्योत्सना जो है ये किस विकल्प में लिखा गया है? तो याद रखना ज्योत्सना की वर्तनी जो है ऑप्शन नंबर डी में बिल्कुल शुद्ध रूप से लिखी गई है। नेक्स्ट, वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है? कौन सा शब्द अशुद्ध है यह आपसे पूछ रहा है। फटाफट बताओ मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध आपसे पूछ रहा है तो उत्कर्षता कहीं भी नहीं होता, उत्कर्ष होता है। क्या हो जाएगा? उत्कर्ष होता है, उत्कर्षता कोई भी शब्द नहीं होता, तो यही अशुद्ध है, यानी ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने मित्र क्वेश्चन नंबर उनतालीस, इसका राइट आंसर बताना है। लेकिन उससे पहले जिस भाई बहन ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है, हम आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं मित्र, अगर क्लास आपको अच्छी लग रही है, हमारी मेहनत आपको अच्छी लग रही है, तो प्लीज़ मित्र क्लास को लाइक कर दो। और जिस भाई बहन ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार विजिट कर रहे हैं, वही चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे ताकि क्लास की नोटिफिकेशन जो है उनको मिलती रहे। उनतालीस का जो भी भाई बहन बता रहे हैं क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से एक शुद्ध वाक्य है वह है। एक शुद्ध वाक्य है वह क्या है? तो याद रखना प्रत्येक विद्यार्थी को चाहिए कि वह हिंदी की अनेक पुस्तकें पढ़े। प्रत्येक विद्यार्थी को चाहिए कि वह हिंदी की अनेक पुस्तकें पढ़े। यह वाक्य जो है मित्र ये बिल्कुल परफेक्ट है। यहाँ हरेक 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 ये कैसा शब्द है, ये तीनों अशुद्ध हो जाएंगे, बाकी पहला जो है ये बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने है इसका राइट आंसर बताना है क्वेश्चन नंबर चालीस, फटाफट बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से एक वाक्य अशुद्ध है वह है। अशुद्ध वाक्य का चयन करना है। क्वेश्चन नंबर चालीस आपके सामने है, फटाफट बताएंगे सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या होगा।
तो याद रखना चालीस का जो राइट आंसर हो जाएगा क्या होगा मित्र? अशुद्ध वाक्य की बात कर रहा है तो right answer option number C होगा। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उसके घर के पास एक मिठाई की दुकान है, ये अशुद्ध होगा। तो इसका शुद्ध रूप क्या होगा? उसके घर के पास मिठाई की एक दुकान, मिठाई की एक दुकान है, इस तरह होता तो बिल्कुल सही हो जाता। यही वाक्य अशुद्ध है मित्र, बाकी तीनों जो है ये बिल्कुल सही है, लेकिन ऑप्शन नंबर सी जो है ये अशुद्ध है, यही इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर इकतालीस, इसका राइट आंसर बताना है, जिसका कोई शत्रु नहीं जन्मा है वाक्यांश के लिए एक शब्द है। जिसका कोई शत्रु नहीं जन्मा है उन्हें हम एक शब्द में क्या कहेंगे? फटाफट बताएंगे मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना जिसका कोई शत्रु ही नहीं जन्मा हो उन्हें हम अजात शत्रु कहते हैं, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जिसका कोई शत्रु ही नहीं जन्मा है उन्हें हम अजात शत्रु कहते हैं। नेक्स्ट आपके सामने है मित्र, इसका राइट आंसर बताना, यहाँ और भी लिख दिया गया है। अजय किसे कहते हैं? जिसे जीता ना जा सके उन्हें हम अजय कहते हैं। शत्रुजयी किसे कहते हैं? जिसने शत्रु को जीत लिया हो उन्हें शत्रुजयी कहते हैं। शत्रु विहीन किसे कहते हैं? जिसका कोई शत्रु ना हो उन्हें हम शत्रु विहीन कहते हैं। सारे एक्सप्लेनेशन जो दिए गए हैं इसके पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सएप ग्रुप पर दे दी जाएगी, वहां जाकर आप इसे पढ़ लेना मित्र, फिर से रिवीजन कर लेना। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, क्या पूछ रहा है? खोज करने वाला इस वाक्यांश के लिए एक शब्द है। खोज करने वाले को हम एक शब्द में क्या कहेंगे? फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना खोज करने वाले को हम क्या कहते हैं? अन्वेषक कहते हैं। क्या कहते हैं? अन्वेषक कहते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जो भी भाई बहन हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही होगा। जिसकी उपमा ना हो उन्हें हम क्या कहते हैं? अनुपम कहते हैं, याद रखना। नेक्स्ट आपके सामने है जिसकी ग्रीवा सुंदर हो, यानी जिसकी गर्दन सुंदर हो वाक्यांश के लिए एक शब्द है। जिसकी ग्रीवा या गर्दन सुंदर हो उन्हें हम एक शब्दों में क्या कहेंगे? फटाफट बताओ मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। सभी भाई बहन सोच समझ कर इसका राइट आंसर बताएंगे। तो याद रखना जिसकी गर्दन सुंदर हो, जिसकी ग्रीवा सुंदर हो उन्हें हम सुग्रीव कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है मित्र, इसका राइट आंसर बताना है क्वेश्चन नंबर चौवालीस। फटाफट बता दो, जिसका अनुभव इंद्रियों द्वारा न हो सके, जिसका अनुभव इंद्रियों द्वारा न हो सके इस वाक्यांश के लिए एक शब्द है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, फटाफट बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। जिसका अनुभव इंद्रियों द्वारा ना हो सके उन्हें हम एक शब्दों में क्या कहेंगे?
तो याद रखना अतीन्द्रिया कहते हैं, यानी अतीन्द्रिया ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी वाले सभी भाई बहन हमारे बिल्कुल सही हो जाएँगे। नेक्स्ट आपके सामने है मित्र क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, इसका राइट आंसर बताना है क्या हो जाएगा। वाक्यांशों और उनके लिए उपयुक्त शब्दों के निम्नलिखित युग्म में से सही युग्म का चयन करें। यानी आपसे कह रहा है वाक्यांश लिखे गए हैं और उनके सामने उनमें प्रयुक्त होने वाले एक शब्द लिखे गए हैं, उनमें से कौन सा जोड़ा जो है ये बिल्कुल सही रूप से लिखा गया है। पैंतालीस का बताएँगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। फटाफट बता देंगे राइट आंसर क्या होगा। फटाफट बताओ मित्र इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। जो स्त्री अभिनय करती है उन्हें हम अभिनेता नहीं अभिनेत्री कहते हैं, ये तो अशुद्ध हो गया। जो व्याकरण जानता हो उन्हें हम व्याकरण कहते हैं, बिल्कुल सही है। आंखों के परे, आंखों के परे को प्रत्यक्ष नहीं परोक्ष कहते हैं। क्या कहते हैं? परोक्ष कहते हैं, ये भी अशुद्ध है। लौट कर आया हुआ प्रत्यागत, लौट कर आया हुआ को प्रत्यागत कहते हैं। तो मित्र इसमें जो है पूछ रहा था सही युग्म कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर बी भी सही है, ऑप्शन नंबर डी भी सही है, यानी बी और डी दोनों हो जाएगा। बी और डी दोनों बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर बी और डी दोनों सही हो जाएगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने है, इसका राइट आंसर बताना है, फटाफट बता देंगे क्वेश्चन नंबर छियालीस का राइट आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द है, तत्सम शब्द पूछ रहा है, फटाफट बताएंगे राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना ओष्ठ जो है ये तत्सम है, इसका तद्भव जो है ये क्या होता है, ओठ होता है। क्या होता है, ओठ हो जाएगा इसका तद्भव, और तत्सम जो है ये ओष्ठ होगा, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है मित्र क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, इसका राइट आंसर बताना है। परिवा शब्द का तत्सम रूप है, परिवा का तत्सम रूप जो है ये किस विकल्प में दिया गया है, फटाफट बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, फटाफट बताएंगे। तो याद रखना प्रतिपदा होगा, क्या हो जाएगा, प्रतिपदा हो जाएगा परिवा का तत्सम रूप, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने है मित्र क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, निम्नलिखित तत्सम तद्भव शब्द युग्म का संगत है। यानी आपसे कह रहा है तत्सम और तद्भव का कौन सा जोड़ा जो है ये बिल्कुल शुद्ध रूप से लिखा गया है। तो याद रखना प्रियंक का पलंग बिल्कुल सही बता रहे हैं, ये जो है ये तत्सम है, इसका तद्भव जो है ये पलंग होता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है निम्नलिखित में से तद्भव शब्द है, तद्भव शब्द जो है ये किस विकल्प में दिया गया है, फटाफट बताएंगे राइट आंसर क्या होगा।
तो याद रखना आँसू जो है मित्र ये तद्भव शब्द हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होंगे। और इसका तत्सम जो है याद रखना अश्रु होता है। क्या होता है? अश्रु होता है। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने है मित्र। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर पचास, इसका राइट आंसर का बताना है। क्या पूछ रहा है? कपित्थ का तद्भव शब्द है। कपित्थ का तद्भव शब्द जो है ये किस विकल्प में दिया गया है? तो केथा हो जाएगा, बिल्कुल सही बता रहे हो, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर इक्यावन, इसका राइट आंसर बताना है। फटाफट बताओ निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द गुणवाचक विशेषण है? गुणवाचक विशेषण की बात कर रहा है, इक्यावन का बता देंगे राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना गुण जो है ये उचित हो जाएगा, उचित जो है ये गुणवाचक विशेषण के अंतर्गत आएगा। बाकी पांचवा और तीन जो है ये संख्यावाचक विशेषण के अंतर्गत आएँगे, निश्चित संख्यावाचक विशेषण के अंतर्गत आएँगे। और मित्र बताया जाए कुछ जो है अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण के अंतर्गत आ जाएँगे। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर बावन आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण संज्ञा से नहीं बना है? कौन सा विशेषण संज्ञा से नहीं बना है यह आपसे पूछ रहा है। बावन का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो याद रखना सुंदर जो है ये विशेषण है लेकिन संज्ञा से बिल्कुल भी नहीं बना है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने मित्र क्वेश्चन नंबर तिरपन, इसका राइट आंसर बताना है। फटाफट बता देंगे राइट आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से किस वाक्य में उत्तमावस्था गुणवाचक विशेषण विशेष का प्रयोग किया गया है? निम्नलिखित में से किस वाक्य में उत्तमावस्था गुणवाचक विशेषण विशेष का प्रयोग किया गया है? तिरपन का बताओ मित्र राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना परमानंद कक्षा में सबसे होशियार छात्र है। सबसे होशियार यानी ये जो है ये उत्तमावस्था हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ये जो है बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। बिल्कुल सही बता रहे हैं जो भी भाई बहन बता रहे हैं, परमानंद कक्षा में सबसे हो सबसे होशियार छात्र है, बिल्कुल सही बता रहे हो। नेक्स्ट आपके सामने मित्र क्वेश्चन नंबर चौवन, सौर किस मूल शब्द से बना विशेषण है? सौर किस मूल शब्द से बना विशेषण है? फटाफट बताएँगे क्वेश्चन नंबर चौवन का। तो याद रखना सूर्य जो है ये मूल शब्द है, सौर जो है ये विशेषण है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण है? तो अग्नेय जो है मित्र ये विशेषण है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने है आकाश का पर्यायवाची शब्द है। आकाश का पर्यायवाची शब्द पूछ रहा है तो याद रखना शून्य भी इसका पर्यायवाची होता है।
नेक्स्ट आपके सामने है मित्र क्वेश्चन नंबर सत्तावन, इसका राइट आंसर बताना है। सोना का पर्यायवाची शब्द है, तो याद रखना कनक जो है ये सोना का पर्यायवाची शब्द है और कनक का एक पर्यायवाची और भी होता है, यानी धतूरा भी होता है। क्या होता है? कनक का अर्थ भी धतूरा भी होता है और सोना भी होता है, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। नेक्स्ट आपके सामने है मित्र, इसका राइट आंसर बताना है क्वेश्चन नंबर अठावन, उसके प्राण पखेरु उड़ गए, इस वाक्य में पखेरु शब्द किसका पर्यायवाची है? पखेरु शब्द जो है ये किसका पर्यायवाची है, फटाफट बता देंगे। तो याद रखना मित्र, पखेरु जो है ये पक्षी का पर्यायवाची है, या कहा जाए विहग या विहंग दोनों होते हैं पक्षी के पर्यायवाची। ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द चंद्रमा का पर्यायवाची नहीं है? फटाफट बता देंगे राइट आंसर क्या होगा। चंद्रमा का पर्यायवाची जो है ये किस विकल्प में नहीं है? तो याद रखना सलिल जो है ये चंद्रमा का पर्यायवाची नहीं है, ये पानी का पर्यायवाची है, या जीवन कहा जाए या नीर कहा जाए का पर्यायवाची हो जाएगा, लेकिन चंद्रमा का नहीं है। क्वेश्चन नंबर साठ आपके सामने है, निम्नलिखित शब्दों में से एक शब्द माता का पर्यायवाची नहीं है, वह है। माता का पर्यायवाची शब्द जो है ये किस विकल्प में नहीं है? फटाफट बताएंगे मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। सोच समझकर सभी भाई बहन राइट आंसर देंगे। तो याद रखना अम्बु जो है मित्र ये माता का पर्यायवाची नहीं है, बल्कि ये किसका है? पानी का है। किसका है मित्र? पानी का है, नीर का है, या कहा जाए जीवन का हो जाएगा। लेकिन अम्बु जो है ये माता का पर्यायवाची बिल्कुल भी नहीं है। अम्बे भी होता, अम्ब भी होता है, अम्बा भी होता है, जननी भी होता है, माता भी होता है, माँ भी होता है, लेकिन अम्बु बिल्कुल भी नहीं होता। यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी वाले हमारे सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे। तो मित्र मैंने यहाँ साठ क्वेश्चन को अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। उम्मीद करते हैं आज की क्लास में आपका स्कोर जो है ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहा होगा मित्र। अगर आप लोग इसका पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel exam guruji by arvind sir से जुड़ जाएं, वहीं आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। या आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़े हैं वहाँ भी आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी मित्र। आज की क्लास जो है आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और जिस भाई बहन ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है, हम आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं मित्र, क्लास आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ क्लास को लाइक कर दिया करो। और जो भी भाई बहन, जो भी मित्र हमारे साथ नए जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि क्लास की नोटिफिकेशन जो है आपको मिलती रहे। साठ क्वेश्चन में आपका स्कोर कितना रहा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और आज की क्लास जो आपको कैसी भी लगी हो कमेंट में ज़रूर बता देना मित्र। और कहा जाए कि आपका स्कोर कितना रहा ये भी बता देना। अगर किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आप कमेंट कर कर बेझिझक पूछ सकते हैं, मैं जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगी मित्र। आज की क्लास में बस इतना ही। सभी को बाय बाय, सभी को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।